हलो फ्रेंड वेलकम टू आर चैनल इस वीडियो में बात करूँगा यूपी पुलिस भरती की जो बहुत अच्छी वेकेंसी है नमबर वेकेंसी बहुत जादा है उसकी तैयारी की उसमें क्या वेतन मिलेगा कितनी पोश्ट है और इसमें क्या सिलिवस आएगा कौन-कौन सा किस तरह से पैटर्न रहेगा एक्जाम को किस तरह से हम अटेंड करेंगे और इंपोटेंट बात की फॉर्म कब से भरे जाएंगे ये सारी चीए डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में सबसे पहले बात कर लेते हैं इसमें नमबर आफ वेकेंसी तो इसमें टोटल वेकेंसी है 9,534 9,534 वेकेंसी को तीन पोश्ट में डिवाइड किया है एक तो उपनिरिक्षक नागरिक पुलिस और दूसरा प्लाटून कमांडर तीसरा है अगनी समत दुती अधिकारी तो इसकी वेकेंसी हैं 23 इसकी वेकेंसी हैं 484 और उपनिरिक्षक नागरिक पुलिस की जो वेकेंसी है वो नोजार सब्ताइस इन तीन वेकेंसी इस पर तीन पोश्ट पर 9,534 लगबाद साड़े एक महीने तक फॉर्म को फिल किया जा सकता है फॉर्म की फीस रहेगी 400 रुपे एक अप्रेल 2021 से फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे इसके बाद बात करते हैं इसमें एजुकेशनल क्वालिकेशन की सेक्षक आरेता की सबसे पहली जो पोश्ट है उपनिरिक्षक नागरिक पुलिस और प्लाटून कमांडर दोनों पोश्ट जो 9,027 पोश्ट है एंड 484 पोश्ट है इन दोनों के लिए आप कोई भी डिगरी जिसके पास कोई भी डिगरी हो ठीक है ग्रेजुशन की वो इसमें एप्लाई कर सकता है और अगनी समग दुती अधिकारी के लिए आपको साइंस से ग्रेजुएट होना आवशक है इसमें आपके पास साइंस होना जरूरी है और इसमें आप किसी भी डिगरी से इसमें एप्लाई कर सकते हो और ये पोश्ट अगनी समग की कितनी है तो वो भी आपके लिए काउंट होगा जिसमें कोई भी मार्क्स नहीं मिलेंगे इसका वस एडिशनल आपको वरिता दी जाएगी इसके कोई भी मार्क्स नहीं होगे अगर दो केस फस्ते हैं तो उसमें वरिता आपको मिलेगी जिनको ओ इस तर है जिनके पास ओ इस तर का प्रमार्ण पत्र होगा इसके बाद बात करते हैं इसमें इसमें फिजिकल होगा तो फिजिकल में पुरुशों के लिए जो उंचाई रखी गई है इसके बात करते हैं इस लिखित परिक्षा में क्या-क्या चीजें होगी कितने नंबर का पेपर होगा और इस इंडिविजिल पेपर में सिलेबस क्या होगा तो चार सो नंबर का ये पेपर है चार सो अंको का ये पेपर है जिसमें चार विश्य होगे सामाने हिंदी होगा मूल विदी समविधान और सामाने ग्यान होगा और इसमें numerical ability और mental ability के questions भी होंगे संख्यात्मक एवं मानसिक योगता परिक्षा भी होगी साथ में मानसिक अभीरुची परिक्षा और बुद्धी लब्दी परिक्षा तारके परिक्षा रिजनिंग भी होगी सभी 100-100 नमबर के इसमें paper होंगे total होगा 400 marks का अब सबसे important बात पहली बात तो ये कि ये 2 खंटे का paper है complete और दूसरी important बात ये कि आपको individually 35 marks लाने कंपल सरी हैं हर subject में और आपको कम से कम सभी में total जो है वो 200 रहना अनिवार है 200 अगर आपके नहीं है तो आपको next step के लिए का शामिल नहीं किया जाएगा इसमें individually 100 number मेंसे आपको 35 score करना जरूरी है सामने हिंदी इस तरह से समविधान इस तरह संख्यात्मक जो योगता परिक्षा है उसमें सभी में 35 number लाने जरूरी है 35% और overall आपके 200 marks होने जरूरी है अब इसके बात कर लेते हैं इसमें सामने हिंदी में क्या कर ची आएगी तो हिंदी परियावाची बिरूम शब्द जो लगबग 10 class तक की चीज़े होती है वो सारी चीज़े इसमें पूछी आएगी सामने ग्यान में मूल विदी समविधान और सामने ग्यान से संबंदित इसमें उत्तर परदेश की भी जीके पूछी आएगी बाहर के लोग भी अपलाई कर सकते हैं अगर उनको उत्तर परदेश की जीके नहीं किये हैं उन्होंने कोई बात नहीं लेकिन बाकी जो है subject करके आप 35% score कर सकते हो और remain आप दूसरे जो subject हैं उनसे भी score कर सकते हो अब इसके बात करते हैं इसमें संख्यात्मक एवं मानसिक यूगता परिक्षा की तो number system simplification decimal fractions and highest common यानि SCF और LCM percentage, profit loss, discount, simple interest, compound interest, partnership, average, time and work, time and distance और tablet of graphs यान DIG questions, arithmetic competitions and analytic functions, mensuration इस तरह के बहुत simple से इसमें topic हैं साथ में logical, diagram, simple relations और इसमें reasoning के भी topic को क्या किया है, include किया है इसके बात करते हैं इसमें four subject जो की hundred number का ही है जिसमें से आपको 35 marks minimum लाने है मानसिक, अभी रुची परिक्षा और बुद्धी लबदी परिक्षा या फिक्तार की परिक्षा में इसमें reasoning के ही काफी सारे जो points हैं वो इसमें mention है और mental toughness, law and order और ability and adaptability पुलिस system, इसके बारे में आपको पढ़ना जरूरी है analogy, series and completion direction sense, test and chart type, when diagram, problem based alphabet, काफी सारी जो चीज़े हैं आपने already पढ़ रखी होंगी और मैं आपको अपनी चैनल पर भी इसकी short videos provide करूँगा इन सभी concepts की ओके, thank you, good luck, waste of luck इसकी link में description में डाल दूँगा जैसी apply की link चालू होगी इसकी link में description बाल दूँगा आप वहाँ से जाके apply कर सकते हो इस form पर विशेज ध्यान देना और इसकी तैयारी अभी से start कर देना बहुत जल्दी इसका process complete हो जाएगा ओके जी, good luck